पंच महालना बाहु बली नेता ने माजी सांसत प्रभाद सी चोहां नून नितन थाउशे पोतानी मुछों ने आगवी अदाती और खाता प्रभाद सी चोहां नी टूकी मांगी बाद नितन थाउ त्यांसी वर्ष नी जैफ वय प्रभाद सी नो नितन थाउशे प्रभादसी चोहार पंचाय थी पार्लामेंट सुधी पहुंचेला खुबर्जन लोग प्रिय लेता हता परिवार जनों मा भारे शोकनी लागनी प्रवर्ती रहे शे प्रभादसी चोहार ना निधन्डा समाचार प्राप्त थे रहा शे तेमनू किली मूटी खोट काई राजकारण मा ते थे ने किनरी लगबग चार दाइका थी गुजरात नी राजनी तीमा सक्री रहला प्रभादसी मध्य गुजरात नो खुब मोटो चहरो करण के गामना सर्पंती लेने सांसत सुधी नी तमाम चुटणियों लड़या ने सतक जित्ता रहा प्रभादसी बे विधांचाबा चुटण कि अपी यहीं जो के कॉंग्रस में थी सिकेर आउल जी सामें हारी गया था अन्ने त्यार बाद एमनों एक लामबो राजनेतिक इत्यास रहो चे परन्तु एमना निवेदनों थी लईने एमना जे पारिवारीक मसलाओने लेने खूब चर्चा मरहा कारन के एमना चौथी पत मरहा हाता पोतानी पत्निवन ना विवाद ना कालने पने चर्चा मरहा आउप्रांत पर एमने एक वाद जाहर मा निवेदन पना आतु तुके रूज गुजरातत नहीं देशनी कोई पन चुटली एवी न थी के जमा तमें दारून न पोचालों न तमें चुटली जीती जा प्रफाद सी चोहान पोतानी मुझो और पोताना बोलवान आनो खान दादना कालने हमेशा अवचर्चा मरहा चे पोतानी पारिटी में बले भाज़प मरहा होए के कॉंग्रेस मा होए पार्टी ना ज हाई कमांड नी सामें बेफाम बोलवा मा पन ते ओने कोई पोई पोताना मत्दारों ने ठीक लागे से एवी वातों हमेशा करता रहा था अने प्रफाद सीनु आजे लांभी बांद की बांद की बाद त्यासी वर्शनी वए निदन था हुचे किन नरी हमारे साथ मंचुपर उपस्तीत केंद्रिय सिक्सा मंत्री स्री दर्मेंदर प्रदान जी मेरे सहयोगी मंत्री स्री रुशी केज़बाई पटेल स्री प्रफूलबाई पांसेरिया राज्य सरकार के मुखे सलाकार स्री डॉक्टर रश्मुकबाई अडिया जी उनिवर्शिटी ग्रांड कमिस्टन के अध्यक्स स्री डॉक्टर जगदीश कुमार जी All India Council for Technical Education के अध्यक्स स्री टी जी सितारमन जी अग्रस चीव गुजरात के मुकेश कुमार जी सिक्षन कमिस्टन स्री बंचानी दिपानी नियामक स्री पीबी पंडिया जी MS University के कुलपती स्री वीजे कुमार स्री वास्ताव जी यहां उपस्तित पस्तिम भारत के विश्य विद्याले के खुलपतियां विद्वान वक्ताओ शिक्सावीदो उपस्तित अधिकारिकां प्रेश मीडिया के मित्रो आप सभी को मेरा नमस्का वाइबरन गुजराद समीट 2024 के प्री विएन के रूप में आयोजित वेश्टन जौन वाइस चांचेलर कॉनफरेंस और नेशनल एजुकेशन पॉलिशिय में गांदी जी सरदार पटेल और विश्वनेता प्रदान मंत्री श्री नरेंद्रवाई मोदी की इस धर्टी में आप सभी महानुभाओं का स्वागत और अभिनंदन करता हूँ किसी भी राज्यका या राश्र के विकास की पहली सर्थ उसकी उत्तम सिक्सा व्यवस्ता होती है प्रदान मंत्री श्री नरेंद्रवाई मोदी जी भारत को ग्लोबल एजुकेशन हम बढ़ाने के शंकल्प के साथ आगे बढ़ रहे हैं प्रदान मंत्री जी का मानना है कि जब हमारा देश आर्थिक विकास के साथ बहुत दिक विकास के में भी आगे रहे तब ही सही मायने में भारत ग्लोबल एजुकेशन हम कहलाएगा आपने देखा होगा कि पहले अक्सर अर्थवयवस्ता रोजगार इंफ्रास्ट्रक्चर ज्वेसे विश्रयों पर ही अधिक चर्चाये हुआ करती थी लेकिन जब स्री नरेंद्र भाई देश के प्रधान मंत्री बने तब उन्होंने देश का ध्यान आर्थिक विकास के साथ साथ सैक्सेनी विकास वर भी आकर सित किया प्रधान मंत्री जी कहते हैं भारत को एक बार फिर आदर्श सभ्यत का कैंद्र बनाने के लिए हमें अपनी शिक्सा व्यवस्ता और शिक्सा नीती पर अधिक ज्यान देना होगा इस सुद्देश के लिए आदर्श प्रधान मंत्री जी के नेत्रुतों में नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशे 2020 को लाया गया है हमारी नई पेड़ी विश्व के साथ कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़े और वैस्विक स्थर पर बहुत्दिक संपदाओं में सबसे आगे रहे यही नेशनल एज्यूकेशन पॉलिश का मुल मत्र है प्रदान मंत्री जी ने नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी को राष्ट विकास के लिए महा यगन कहा है इस महा यगन में जिनका महत्वपण योगदान है ऐसे वाइस सांसेलर यहां उपस्तित हैं इंटिग्रेशन ऑफस्केलिंग के जरिये हॉलिश्टिक एज्यूकेशन इनोवेशन और रिसर्च तदा कॉलिटी एज्यूकेशन जैसे विशयों पर यहां सामुहिक विचारमंथन होने वाला है हमारी नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी मौर रिलाइबल और मौर फिच्वारिस्टिक एप्रोच वाली है जो भारत के 2047 तक एकोनोमिक नजरिये के साथ साथ इंटेलेक्शिल तरीके से भी देश को डेवलप कंट्री का स्टेटस देने में महत्वप्रोण भूमी का निवाएगी प्रदान मंत्री जी ने नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी से एज्यूकेशन सेक्टर में पेरेडाइम स्रिफ्ट और समगर देश के एज्यूकेशन इंफर्ट्रक्चर को इंटेग्रेट करने का वीजन दिया है स्किल डेवलप्मेंट से टेक्नो सेवी यूथ तैयार हो इसके लिए अपने एज्यूकेशन इंस्ट्यूकेशन में मॉडर्न इंफर्ट्रक्चर सुनीच करना भी हम सभी का दाईत्व है विश्व की सबसे उची प्रतिमा स्टेच्ची ऑफ यूडी यूडी के परिशर में नेश्नल एज्यूकेशन पॉलिशी के इंप्लिमेंटेंशन के विचार मंतन के लिए हम सब एकत्रित हुए हैं मेरा विश्वास है कि प्रदान मंत्री जी के मार्दर्शन में इस पॉलिशी के इंप्लिमेंटेशन से भारत शिक्षा सेत्रे में भी विश्व में सबसे उचे स्थान पर पहुचेगा मान्य प्रधान मंत्री स्री नरेंदरवाई मोधी जी की अध्यक्स्ता में 2022 में वाराण सी में निस्तल एज्यूकेशन पॉलिसी पर अखिल भारतिय सिक्सा संगम का आयोजन किया गया था उशी में इस पॉलिसी के इंप्लिमेंटेशन और इंपोर्टन्स को लेकर काफी विश्पुत चर्चा हुई थी इसी के अगले भाग के रूप में आज इस रेश्टन जॉन वाई सांसेलन को कॉन्फरंस का आयोजन किया गया है हम सभी साथ मिलकर नेशनल एज्यूकेशन पॉ इंप्लिमेंट करने कर सकते हैं मुझे यह बताते हैं खुशी हो रही है कि गुजरात देश के उन चुनंदे राजियों में से एक है जिसने नेशनल एज्यूकेशन पॉलिसी को सबसे पहले लागू किया था इतना ही नहीं हमने दस शालों के लिए इस पॉलिसी के इंप्लि इंप्लिया में सिख्षा के शेत्र में कई बड़े बदलाब हुए है टेकनोलोजी और बिजनेस के शेत्र में भी बड़े पहेना में पर परिवर्तन हुए बिजनेस का स्ट्रक्चर चेंज होआ है तो वही नहीं इंड़स्ट्री सश्वित्यों में आ गई है रोजगार के अउसर तो बड़े लेकिन उसका स्वरूप भी बदल गया है नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी में इन सभी बुंदियों पर विशेश विचार किया गया है किताबों के साथ साथ स्टूडन्स के स्किल डेवलप्मेंट पर भी अधिक ध्यान दिया गया है मेरा विश्वास है कि नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी देश के एज्यूकेशनल ट्रांस्वर्मेशन के साथ आत्म निर्बर भारत डीजिटल भारत और इनोविशन में भी महतोपुर्ण भूमी का निभाएगी भारत जैसे विसाल देश की डेमोग्राफिक डिवीडेंट की वाशा पर भी शिक्सा देने पर अधिक बल दिया गया यही यह भी हमारी भारती भासाओ और सांस्क्रुदी को समवर्दित करने का उत्तम माध्यम है कि नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी का निर्माण भारत के सेश्टम विद्वानों के विचार मंतन से हुआ है आज इस वेश्टन डिजिनल वाइस चांसेलर कॉन्फरंस के माध्यम से इस विचार मंतन को एक नई दिशा मिलेगी ऐसा मेरा विश्वास है अमरुत काल में प्रदान मंत्री श्री नदर्यद्वाई मोधी जी ने भारत को ग्लोबल एज्यूकेशन हब और विख्षित राष्ट बनाने का विजन हमें दिया है इस विजन को साकार करने में आप सभी वाइस सांसेलर का योगदान सबसे महत्वपुनर और उप्योगी साबीत हो सकता है इसलिए आप सभी नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी के इंप्लिमेंटेशन में अपना अधिक से अधिक कॉंट्रिबुशन दे आपके प्रयासों से ही यह नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी हमारे देश की डेमियोग्राफिक डिवीडन समान युआ सकती के टैलेंट और स्कील को ग्लोबल प्रेट्वर्म देगी मैं एक बार फिर नेशनल एज्यूकेशन पॉलिशी को समर्पीत इस विशेज कारेकर्म की अपर्स हपलता की कामना करता हूँ हादनिय प्रधान मंत्री जी के मार्दर्शन में देश के एद्यूकेशनल ट्रांस्फरमेशन की इस जर्नी में हम सब साथ मिलकर आगे बड़े इनी अप्रिक्सा के साथ मैं मेरी वानी को विराम देता हूँ बारत माता की जय वंदे मात्रम जय जय गर्वी गुजरात धन्यवाद माननिय मुख्यमंदरी जी आपकी अनन्य प्रेणा और मार्दर्शन के लिए गुजरात में शिक्षाक्षेत्र और प्रणाली को आपकी सुद्रण प्रतिबदता से मजबूत करने के लिए